कि पहाडों से एक आवाज आई थी ये कहानी दादी ने सुनाई थी परी रहती थी बादलों में एक लड़का गिना जाता था पागलों में कहता था बादलों से कोई आने वाला है जमीन पर उतर कर मेरी सांसों में समाने वाला है उसे बिना देखे इजहार करता हूँ कहता था मैं उसे खुछ से भी ज़्यादा प्यार करता है। इतना सब सुनकर परी ने जमीन पर आने की खानी। मा ने रोका बाबा ने समझाया पर किसी की एक न मानी। रात का वक्त चारो तरफ अंधेरा था, रोशनी के नाम पर बस चांद का बसे याद। अब चांद से याद आया है कि चांद की रोशनी भी तो फीकी पड़ जाएगी जब वो उतर कर मेरी छत पर आएगी। तो कहानी ने नया मोड लिया, परी ने प्यार की खातिर खाबों से रिष्टा तोड लिया। कहीं में सपना तो नहीं देख रहा है, मेरे सामने कौन खड़ा है, कुछ बोलता क्यों नहीं, इस तरह चुप्पी सादे क्यों मोन खड़ा है। फिर उसने कहा कि मा, बाबा, घर बार सब छोड़ दिया मैंने, बहुत खाब सजाए थे, काफी उचा उड़ना था, सब तोड़ दिया मैंने, आज से मेरे किस्मत के ताले की चा भी तुम हो, बेचैन सी मेरी धड़कन की बेता भी तुम हो, मेरा सुक, दुख, हसना, रोना स सपंपर निर्भर करता है, चेहरे की खिल खिला, ठोया पल के भीवना सपंपर निर्भर करता है, उसके बाद दुनिया बदली, वक्त बदला बदला ये संसार सार, प्यार की कसमे वादे जूटे निकले, जूटा निकला प्यार सार, अब महब बस से नहीं से गालियों से दर्द में कराती रोती विलकती किसी पुकारती हो अफसोस होता फैसले पर अपने जब भी शीशे में खुट